इवीम से वोटिंग पर सवाल उठाने और हर मतदाता को उसके दिये वोट की जानकारी मिलने को लेकर दायर अर्जी पर गुरुवार को सुप्रेम कोर्ट में एक अच्छी खासी लंबी बहस हुई इस मामले में याचिका वकीलों ने कहा कि लोकतंतर में मतदाता को ये हक है कि वो किसको वोट दे रहा है और वोट सही जगे पहुचा है या नहीं ये जानकारी उसे मिलने ही चाहिए इस मामले में पाक्ष रखते हुए वकील निजाम पाशा ने कहा कि वोटर कोई अधिकार मिलना चाहिए कि वोटिंग के बाद वीवी पैट स्लिप लेकर देखे और फिर उसे बैलेड बॉक्स में डाल दे इस पर जस्टिस संजीव खना ने सवाल उठाया कि इससे निजता का हनन नहीं होगा इस पर पाशा ने कहा कि वोटर की अधिकार को निजता का हवाला देते हुए हत्म नहीं किया जा सकता है चुनाव आयोग ने एवियम पर चिंताएं दूर करते हुए कहा कि सभी वोटिंग मशीनों में मौक पोल होता है चुनाव आयोग के एक अधिकारी ने कहा उमिद्वारों को पर्मीशन दी जाती है कि वे कोई भी 5% मशीने चेक कर सकते हैं यही नहीं वोटिंग के दिन ये पूरी प्रक्रिया फिर से दोहराई जाती है हर मशीन में अलग-अलग तरहा के पेपर सील होती है मशीने जब काउंटिंग के लिए पहुँशती है तो उस दोरान सील चेक की जा सकती है आदालत ने जब पूछा कि कैसे वोट चेक कर सकते हैं कि उसका वोट कहां गया तो अधिकारी ने कहा कि इसके लिए हम समय समय पर जागरुकता अभियान चलाते हैं आयोग ने कहा कि EVM किस असेंबली में कौन सी जाएगी ये पहले से तैं नहीं होता है फिर आयोग ने कहा कि मददान पूरा होने के बाद EVM को स्ट्रॉंग रूम में रखा जाता है इन्हें उमीदवारों की मौजूदगी में सील किया जाता है इसके बाद जब उमीदवार आते हैं तभी काउंटिंग वाले दिन रूम खुलता है अदालत ने इस दौरान पूछा कि क्या वोटिंग के बाद मददाता को स्लिप मिल सकती है इस पर चुनावायोग ने कहा कि ऐसा तो हो सकता है लेकिन इससे वोट की नीजिता का उलंगन होगा इसके अलावा वोटिंग स्लिप जब बूत के बाहर पहुँच जाएगी तो वोटर के साथ कई तरह की और भी समस्याएं उसमें आ सकती है उस स्लिप का दूसरे लोग कैसे इस्तमाल करेंगे ये कहा नहीं जा सकता फिर अदालत ने पूछा क्यों नहीं गिनी जा सकती सारी वीवी पैट अदालत ने ये भी कहा कि क्या संभव नहीं है कि सारी वीवी पैट स्लिप को गिन लिया जाए आखिर इसमें इतना समय क्यों लगता है इसके लिए मशीने नहीं इस्तमाल हो सकती क्या इस सवाल पर आयोग ने कहा कि वीवी पैट का पेपर बहुत पतला होता है और चुपकने वाला होता है इसलिए उसकी काउंटिंग आसान नहीं है इस पर अदालत ने कहा कि मुख्या बात है कि मद्दाता का पूरे प्रोसेस में भरोसा बना रहना चाहिए इस पर आयोग ने जवाब दिया कि हम इस संधर्ब में FAQ जारी रखेंगे हर सवाल का जवाब उसमें दिया जाएगा कुल मिलाकर अदालत में जिस तरह से EVM पर शंका का सवाल उफ्षाह है और उस पर विचार किया जा रहा है उससे यह उमीद जरूर की जा सकती है कि भले ही चुनाओ के दौरान ना सही लेकिन जल्द ही सुप्रीम कोट EVM पर भी कोई बड़ा फैसला जरूर देगा छूर्णल्गम जल्द लूर्ण M-दलाल शाद beautiful maas small submission mealard for five minutes on take blood 901.16 SLP civil number 3160 of 2015 blood this SLP blood subject to outcome of your lordship decision this is to be decided not on the ground millard certain duty was imposed what we'll go we'll not go into the facts you can tell us what your submission मलाड, मैं बाय बाय शब सक्वाण उन्होरो अर्गार इस परते से मुझार्णे स्वार्ण पर को जा आर्ट मैं उन्होर्ट है अर्गुट था जौर्ट से भी शोर्ट इस दूंए एलाग यूजूबटी था हॊ रसक्वार्ण इन का इर लिए टूर्ण इस अपूर इस क्वा एक रोडी रोरी। गाज़ पर्णकषि क्यों अब्रोब अजान वी औरांपुट शीज इस दूनिट आटेट अच्टि अथ लेक्ट अव स्थू यह इस राखिब फिरज शेश। इस रार्या लेग्रिज्डिट टॉड़ इस ताटेट इस ब्लाइड सेथू तटेट इस इस before the court the first issue is regarding entry 84 list 1 and the counterpart entry which is entry 51 list 2 the issue regarding that is alcohol fit for human consumption the second issue is regarding entry 8 list 2 which is intoxicating liquor and the third issue is regarding and yeah entry 33 of list 3 which is to be as per the other side read along with entry 24 of list 2 which is on the industries aspect and the counterpart entry in entry 52 list 1 what do you have to add the only the thing add is your lordship in the up excise act we have to see the legislative uh conscious from the act itself if your lordship will see the act because no one has shown the act the act itself defines what a liquor is this up state says liquor is intoxicating liquor and in in what what it includes they add all the beverages so the argument sought to be made now is contrary to the legislative conscious itself if your lordship takes the statute for one minute where do we get it we just make a note and then your lordship it's in volume 4 page number 682 there are four definitions which are important in this statute the first is excise duty which is at page 692 because it says excise duty as per entry 51 list 2 excise duty 692 then then definition of liquor which is also at page 692 bottom your lordship i'll just read it out it says liquor means intoxicating liquor and includes spirits of wine spirit tari panchai beer and all liquids consisting and containing of alcohol so there is no question of moving beyond these beverages or taking assistance of entry gates the other is excisible articles which is definition at page 696 excisible article they specifically mention means any alcoholic liquor for human consumption yes and then your lordship section 13 read with section 19 and 28 of the act says that any transport or removal of these excisible article that is to say any alcoholic liquor fit for human consumption will be charged with a duty so they in the legislative uh uh aspect have only relied on entry 51 which as per every submission is brought by entry 82 thank you thank you thank you yes mr divedi i was to answer my lord that uh tika ramji issue my lord if he lost his recollects whether it is my submission is this my lord uh look tika ramji he essentially does three things a a a it compares the two acts which were in question in that petition and says that there is no repugnancy in that matter with which we are not concerned yes but second which in my submission is an arbiter because that was not required to be decided is the term industry in entry 52 list one is restricted only to manufacture neither pre nor post manufacture and third tika ramji that does not even go into occupancy field and says that once there is no notified order the scope is open for the state to step in and legisle does not go into occupied does not go into it and says that but that is clearly an arbiter it was not required to be decided there is no discussion why why one view over another view so it is an arbiter but so far a second issue is concerned yes regarding the restricted meaning given to the term industry but there are some legislations in place as on date referable to entry 52 list one so they might be impacted in future the parliament may require my lord in peculiar circumstances to control my lord right from raw material till the end products usage so my lord i am not my lord respectfully my lord concerned with whether tika ramji is overruled or affirmed or a i have explained you know that's entirely your lordship's prerogative but not kindly bear these factor in mind so far as second is concerned which ever way your lordships may may not accept our submission that there was no legal or other necessity to restrict the meaning of the term industry it is wide meaning and if it is not so then even entry 24 list two also will be impacted because then state also will have only manufacturing parts and if it is not so then even entry 24 list two also will be impacted because then state also will have only manufacturing parts and if it is not so so i am not allowed against state i am saying state also would be adversely affected thank you so these are my thoughts good night yes mr hey please we have uh we have uh compiled the regional submissions also for lots of convenience the short uh 10 pages only 15 pages where will you find it mr devedi the volume one came on the screen dg code yes then you can scroll digital pc yes then you can scroll it law as i have been taught smirad and as i have learned over the years smirad and you know ships have hammered it in and that is not we are a federal structure but the power of the state under list two cannot be controlled or regulated by parliament that's the concept of cooperative federalism federalism the lordships have churned out now time and again and if i would refer to lordship's judgment would you like to read that out we have that para one para a let's see how you have formulated no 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 i was responding to what was argued today right at the end so the question is not what we are being told is that in 1951 idr contained in